नमस्कार। श्री जाबिर हुसैन जी के जीवन का संक्षिप्त परिचय इस प्रकार है। श्री जाबिर हुसैन हिंदी के प्रमुख गद्यकारों में गिने जाते हैं। हिंदी के अतिरिक्त उर्दू और अंग्रेजी भाषाओं पर भी उनका पूर्ण अधिकार है। उनका जन्म बिहार राज्य के जिला नालंदा के नौनही राजगीर नामक गांव में सन 1945 में हुआ था। उनकी आरंभिक शिक्षा गांव की पाठशाला में हुई। जाबिर हुसैन मेधावी छात्र थे, यानी कि वो पढ़ने में होशियार थे। उन्होंने एमए अंग्रेजी विषय में की। तत्पश्चात ये अंग्रेजी भाषा एवं साहित्य के प्राध्यापक रहे। इनकी रुचि अध्यापन कार्य के साथ साथ साहित्य एवं राजनीति में भी रही। यही कारण है कि एक ओर ये लेखनी के धनी बने रहे और दूसरी ओर राजनीति में भी ख्याति प्राप्त की, यानी प्रसिद्धि प्राप्त की। सन 1977 में मुंगेर से बिहार विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए तथा मंत्री बने और सन उन्नीस सौ पचानवे में बिहार विधान परिषद के सभापति बने। इनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में बात करें तो श्री जाबिर हुसैन राजनीतिक कार्य करते हुए निरंतर साहित्य रचना करते रहते हैं। उन्होंने हिंदी में अनेक महत्वपूर्ण रचनाएं लिखकर हिंदी साहित्य को समृद्ध करने में अपना योगदान दिया है। जाबिर हुसैन की प्रमुख रचनाएं इस प्रकार हैं। जो आगे हैं, डोला बीबी का मजार, अतीत का चेहरा, लोगा और एक नदी रेत भरी। उनकी साहित्यिक विशेषताओं के बारे में जानते हैं। जाबिर हुसैन जी ने अपने युग के समाज का गहन अध्ययन किया है। उन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से अपने राजनीतिक एवं सामाजिक जीवन के अनुभवों को सजीव रूप में प्रस्तुत किया है। उनकी रचनाओं में समाज के आम आदमी के जीवन के संघर्षों का उल्लेख भी हुआ है। संघर्षरत आम आदमी और विशिष्ट व्यक्तियों पर लिखी गई उनकी डायरियां बहुत चर्चित एवं प्रशंसित हुई हैं। हुसैन जी की रचनाओं से पता चलता है कि वे बहुमुखी प्रतिभा के धनी हैं। उन्होंने विविध साहित्यिक विधाओं पर सफलतापूर्वक लेखनी चलाई है, किंतु उन्होंने डायरी विधा में अनेक नवीन प्रयोग किए हैं, जो वे प्रस्तुति, शैली और शिल्प की दृष्टि से नवीन हैं। भाषा शैली। श्री जाबिर हुसैन का तीन भाषाओं हिंदी, उर्दू और अंग्रेजी पर समान अधिकार है। उनकी हिंदी भाषा में तत्सम शब्दों के साथ साथ उर्दू भाषा के शब्दों का प्रयोग हुआ है। इसी प्रकार अंग्रेजी भाषा के शब्दों का प्रयोग भी प्रसंगानुकूल हुआ है। उन्होंने अपने संस्मरणों में अत्यंत सरल, सहज एवं व्यावहारिक भाषा का प्रयोग किया है। व्यक्ति चित्र को सजीव रूप में प्रस्तुत करना इनकी भाषा की प्रमुख विशेषता है।